स्कंद पुराण के अंतर्गत श्रावण मास का महात्म्य दिया गया है, इसमें तीस अध्याय हैं। श्रावण महात्म्य का पहला अध्याय प्रारंभ करने से पहले आइए एक शक्तिशाली शिव मंत्र जपें। शिव मंत्र, ओम नमः शिवाय। यह महान शक्तिशाली शिव मंत्र है। रोजाना 108 बार जाप करने से समस्त मनोकामनाएँ पूरी होती हैं। ये भगवान शिव का मूल मंत्र है। शंकर जी ने सूची से पूछा, हे महाभाग, आपके मुख से अनेक आख्यान सुने, हमें तृप्ति नहीं हुई, अपितु फिर सुनने की इच्छा बढ़ती जा रही है। आपने कार्तिक मास का महात्म्य तुला के सूर्य होने पर, माघ मास का महात्म्य मकर के सूर्य होने पर और मेष के पर वैशाख मास का महात्म्य कहा। अब आप उस उत्तम मास के महात्म्य को कहो जिसके सुनने से मेरी अन्यत्र श्रवण करने की इच्छा न हो। सूची ने कहा, हे मुनिगणों, आपके लिए मेरे पास कोई भी गुप्त बात नहीं है। दम रहित होना, आस्तिक बुद्धि होना, शठता न होना, परमात्मा में भक्ति होना, सुनने की इच्छा होना, नमता होना, ब्राह्मण भक्त होना, सुशील स्वभाव होना, धैर्य होना, पवित्र होना, तपस्वी होना, दोषारोपण रहित होना, ये बारह गुण श्रोता के कहे गए हैं और ये सब गुण आप लोगों में हैं। इससे मैं प्रसन्न है और आपसे तत्व बात को कहता हूँ। एक बार सनत कुमार ने ईश्वर भगवान शिव को नमस्कार कर पूछा, हे देवों के देव महादेव, मैंने आपसे बहुत से व्रतों तथा धर्मों को सुना, फिर भी अन्यत्र श्रवण करने की इच्छा है। हे देव, आप उस उत्तम मास को कहो जो आपको प्रसन्न करने वाला व सब कर्मों का सिद्धिदाता हो तथा जिसमें कर्मों के करने मात्र से अनंत फल की प्राप्ति हो, ऐसे उत्तम मास के समस्त धर्मों को कहें। ईश्वर बोले, हे सनत कुमार, आपकी सेवा भक्ति से प्रसन्न हो, मैं आपसे अत्यंत गुप्त बात कहूँगा। बारह महीनों में श्रावण महीना मुझे अत्यंत प्रिय है, जो सुनने श्रवण योग्य होने के कारण श्रावण नाम से विख्यात हुआ। पूर्णिमा को श्रावण नक्षत्र के योग हो जाने से भी इस मास का नाम श्रावण कहा। श्रवण मात्र से सिद्धि देने वाला है, अतः श्रावण नाम कहा। आकाश के समान स्वच्छ होने से नभ नाम कहा। ऐसे मास के धमों की गणना करने के लिए भूमि पर कौन समर्थ हो सकता है, जिसके संपूर्ण फलों को कहने के लिए ब्रह्मा जी चार मुख वाले हुए, जिसके महात्म्य को देखने के लिए इंद्र हजार नेत्रों से युक्त हुए, जिसके फल को कहने भगवान अनंत शेषनायक ने दो सहस्त्र जलवा धारण की। ऐसे मास को देखने और कहने में किसी की सामर्थ्य नहीं है। हे मुने, अन्य मास इस मास की कला को भी नहीं प्राप्त कर सकते। संपूर्ण मास व्रत रूप तथा धर्म रूप है। इस महीने में सब तिथि व्रत वाली हैं, कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं है। दुखी, जिज्ञासु, भक्त, अर्थ अर्थात धन की कामना करने वाले, मोक्ष की अभिलाषा रखने वाले और अपनी अपनी इच्छापूर्ति की आकांक्षा रखने वाले सभी लोगों को इस श्रावण मास में व्रतानुष्ठान करना चाहिए।
सनय कुमार ने कहा, हे भगवन, आपने जो कहा कि इस मास में कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं है और कोई तिथि भी व्रत शून्य नहीं है, उसको आप मुझसे कहें, किस तिथि में कौन सा व्रत है, उस व्रत का अधिकारी कौन है, विधि क्या है, किस किसने व्रत किया व उद्यापन विधि क्या है, देवता कौन है, पूजन सामग्री क्या है, प्रधान पूजन किसका है, जागरण विधि क्या है, किस व्रत का कौन सा समय है। हे प्रभु, ये सब आप मुझसे कहें। सनय कुमार ने कहा, हे भगवन, आपने जो कहा कि इस मास में कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं है और कोई तिथि भी व्रत शून्य नहीं है, उसको आप मुझसे कहें, किस तिथि में कौन सा व्रत है, उस व्रत का अधिकारी कौन है, फल क्या है, विधि क्या है, किस किसने व्रत किया व उद्यापन विधि क्या है, देवता कौन है, पूजन सामग्री क्या है, प्रधान पूजन किसका है, जागरण विधि क्या है, किस व्रत का कौन सा श्रावण मास कैसे आपको प्रिय हुआ, किस कारण से पवित्रतम कहा गया, इस महीने में कौन सा अवतार श्रेष्ठ माना गया है, इसमें कौन अनुष्ठान करने योग्य है। हे प्रभु, और जो कुछ पूछने से रह गया है वह सब आप विस्तार से मुझसे कहें, क्योंकि आप सबके आदि देव हैं। तीनों देवताओं के निवास स्थान पीपल वृक्ष में सबसे ऊपर आपकी स्थिति है। आप कल्याण स्वरूप शिव हैं, पापनाशक हर हैं। केवल आपके पूजन से ही पंचायतन का अर्चन हो जाता है।
आपकी बार्थी जांघ पर शक्ति स्वरूपा दुर्गा, दहिनी जांघ पर गणपति, आपके नेत्र में सूर्य तथा हृदय में भगवान श्रीहरि विराजमान हैं। सबको विरक्ति की शिक्षा देने हेतु आप शमशान में तथा पर्वत पर निवास करते हैं। जगत का संहार करने वाले हलाहल जहर को आपने गले में धारण किया। महाप्रलय की कालाग्नि को आपने अपने मस्तक पर धारण किया। पतन की ओर धकेलने वाले कामदेव को आपने भस्म किया। आपकी महिमा का वर्णन करने में कौन समर्थ है? मैं एक तुच्छ प्राणी करोड़ों जन्मों में भी आपके प्रभाव का वर्णन नहीं कर सकता। अतः हे महादेव, भक्तों के कल्याणार्थ आप मेरे ऊपर दया कर इस मास के महात्म्य को कहें। महाप्रलय की कालाग्नि को आपने अपने मस्तक पर धारण किया। पतन की ओर धकेलने वाले कामदेव को आपने भस्म किया। आपकी महिमा का वर्णन करने में कौन समर्थ है? मैं एक तुच्छ प्राणी करोड़ों जन्मों में भी आपके प्रभाव का वर्णन नहीं कर सकता। अतः हे महादेव, भक्तों के कल्याणार्थ आप मेरे ऊपर दया कर इस मास के महात्म्य को कहें। इस प्रकार श्री स्कंद पुराण के अंतर्गत ईश्वर सनत कुमार संवाद नामक श्रावण मास महात्म्य का पहला अध्याय पूर्ण हुआ।